हेलो एवरीवन, मैं मोवनी, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए आज का मज़ेदार नाश्ता बनाना हम शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम ढेर सारी सब्जियों का इस्तेमाल करके बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। आज का जो नाश्ता है ना, प्रोटीन विटामिन से भरपूर होगा। तो चलिए आज का हेल्दी और टेस्टी नाश्ता हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई के अंदर दो गिलास पानी डालकर गर्म कर लिया है और इसके अंदर हम डाल देंगे आधा चम्मच नमक। यहाँ पर पानी अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप मटर। अभी तो वैसे फ्रेश मटर मार्केट में मिल रही है, लेकिन आपके पास में मटर नहीं है तो फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने मटर को लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पालक। पालक को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। पालक यहाँ मैंने लगभग एक बंच ली है। पालक अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ हमें पालक को पकाना नहीं है। तो बस ये देखिए, मैंने इस तरह से पालक को पानी के अंदर अच्छे से डुबो दिया है। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, गैस बंद कर देंगे और ढककर पूरी तरह से हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में हम इसे पीसेंगे। 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं पालक हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो बस यहाँ हमें करना क्या है, छन्नी से इस तरह से हम छान लेंगे और इस तरह से जो एक्स्ट्रा का पानी है ना, हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ पर हम पालक और मटर के ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे। ठंडा पानी डालने से क्या होगा ना, पालक और मटर पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी। और ये जो एक्स्ट्रा का पानी है, आप इसे सब्जी की ग्रेवी में डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने जार लिया है और जार के अंदर हम डाल देंगे दो हरी मिर्च। और यहाँ पर हरी मिर्च के साथ में हम डालेंगे मटर और पालक जो हमने पकाई थी ना अभी, बस उसे हम डाल देंगे और सभी को हम मिक्सर में पीस लेंगे। यहाँ पर हमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, पालक और मटर को हमें बिना पानी के ही पीसना है। तो चलिए हम इसे मिक्सर में पीस लेते हैं और इसका एक फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं पेस्ट हमारा बनके तैयार हो गया है। और ये देखिए कितना बढ़िया पेस्ट बनके तैयार हुआ है और पालक का कलर कितना बढ़िया आया है। आप यहाँ पर पालक के पेस्ट में पनीर डाल दे तो पालक पनीर बनके तैयार हो जाएगा। पेस्ट को हम रख देंगे एक तरफ। तो अब हम डो तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक बाउल लिया है, बाउल के अंदर हम डाल देंगे गेहूँ का आटा। जिस आटे से हम रोटियाँ बनाते हैं ना, बस वही आटा मैंने लिया है। और आटा मैंने यहाँ एक कप लिया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और दोनों को अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर दोनों अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे मटर और पालक का पेस्ट और पेस्ट डालकर हम इसका सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। तो चलिए हम आटा गूँथ लेते हैं। अभी इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। यहाँ पर आटा मैंने बिना पानी के ही गूंद लिया है और अगर आपको आटा सूखा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल के आटा गूंद लें।
यहाँ पर हमें सेमी सॉफ्ट आटा लगा के तैयार करना है। तो अब हम क्या करेंगे, ढककर 10 मिनट के लिए एक तरफ़ रख देंगे। चलिए हम नाश्ते के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने चना दाल आधा कप ली है और इसे मैंने पानी में भिगो के रख दिया था। आप चने की दाल को ओवरनाइट भी पानी में भिगो के रख सकते हैं और अगर आपको नाश्ता बनाने की जल्दी है तो आप गर्म पानी में भी दाल को भिगो के रख सकते हैं। इस नाश्ते के लिए आप चने की दाल की जगह मूंग की दाल भी ले सकते हैं। यहाँ पर दाल का पानी मैंने निकाल लिया है और दाल को हम डाल देंगे जार के अंदर और साथ में हम डालेंगे हरी मिर्च और अदरक के कुछ पीस डाल देंगे। और आप लहसुन खाते हैं तो इसमें आप लहसुन भी डाल सकते हैं। नाश्ते में बहुत बढ़िया फ्लेवर देने के लिए इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। तो यहाँ पर हींग डालकर हम इसे पीस लेंगे। यहाँ पर हमें चने की दाल को बिना पानी के पीसना है तो इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। यहाँ पर हमें चने की दाल को दरदरा पीस लेना है। एक बात ध्यान में रखें कि हमें दाल का एकदम फाइन पेस्ट तैयार नहीं करना है, थोड़ा दरदरा रखना है। तो चलिए दाल को हम बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। दोस्तों, कई बार बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो आप इस तरह से पालक का नाश्ता बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं। तो चलिए हम इसमें डालते हैं अब ढेर सारी सब्ज़ियाँ। सब्जियों में यहाँ मैंने लिया है गाजर। गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया है और लगभग आधा कप गाजर है। और गाजर के साथ में हम डालेंगे पत्ता गोभी। यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी को बारीक बारीक काट लिया है, लगभग आधा कप डाल रही हूँ। और साथ में हम डालेंगे टमाटर। टमाटर को भी मैंने छोटे छोटे पीस में काट लिया है। इस नाश्ते में आप अपने पसंद की कोई भी सब्ज़ियाँ डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च। और अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी मिर्च डाल सकते हैं। कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। कुछ सूखे मसाले डालेंगे तो लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच और हल्दी पाउडर डालेंगे वन फोर्थ चम्मच। और अब हम डालेंगे गरम मसाला वन फोर्थ चम्मच। जीरा डाल देंगे आधा चम्मच। यहाँ पर आप जीरे के साथ में अजवाइन भी डाल सकते हैं। नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए अमचूर पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच। अमचूर पाउडर की जगह चाट मसाला या तो फिर नींबू का रस भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। यहाँ पर नमक हमें बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है तो सभी मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे सब्जियों में। नाश्ते के लिए मसाला हमारा बनके तैयार हो गया है तो इसे हम रख देते हैं एक तरफ़। इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। आटे को भी दस मिनट हो चुके हैं तो चलिए हम आटे को एक बार थोड़ा सा गूंथ लेते हैं और गूंथ कर हम इसकी बड़ी सी लोई तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने एक कप आटा लिया है तो दो से तीन बड़ी लोई बनके तैयार हो जाएगी आराम से। तो बस हमें क्या करना है, सूखा आटा लगा के इसे हम बेल लेंगे और बड़ी सी हम रोटी बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमें नॉर्मल साइज़ की जो रोटी बनाते हैं ना, उससे थोड़ी बड़ी ही बनाएँगे। तो यहाँ पर हमें रोटी ना ज़्यादा पतली बनाना है और ना ज़्यादा मोटी बनाना है।
दोस्तों, इस आटे से ना पालक पूड़ी भी बना के तैयार कर सकते हैं। यहाँ मैंने कटोरी ली है और इस तरह से हम गोल शेप में काट लेंगे। ये देखिए, इस तरह से गोल शेप में काट लेंगे और ये जो बचा हुआ आटा है हम इसे निकाल कर आटे में मिला देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से चार छोटी पूड़ी बनकर तैयार हो गई है। तो बस हमें करना क्या है, हमने जो मसाला तैयार किया है ना, तो बस इस तरह से हम मसाले को सेंटर में रख देंगे और इस तरह से हम दूसरे तरफ से उठाते हुए इसे हम पैक कर देंगे। जैसे हम गुजिया बनाते हैं ना, सेम वही प्रोसेस से हमें बनाना है। तो ये देखिए, इस तरह से हम पलट देंगे दूसरा साइड और जो कॉर्नर है इसे हम इस तरह से अच्छे से दबा देंगे, यानी हमें सभी तरफ से इस तरह से सील कर देना है। तो ये देखिए, गुजिया हमारी बनके तैयार हो गई है। तो बस इस तरह से हमें सभी वेजिटेबल गुजिया बना के तैयार कर लेना है। इस नाश्ते को हम फ्राई नहीं करेंगे दोस्तों। आज का नाश्ता ना हम बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे। यहाँ पर मैंने कढ़ाई के अंदर पानी उबाल लिया है और एक एक करके वेजिटेबल गुजिया हम पानी के अंदर डाल देंगे। यहाँ पर हमें वेजिटेबल गुजिया को पाँच से सात मिनट तक पकाना है। एक बात का ध्यान रखें, गुजिया डालते टाइम जो गैस का फ्लेम है वो बिल्कुल हाई होना चाहिए। जैसे जैसे ये गुजिया पकती जाएगी ना, ये अपने आप ऊपर आती जाएगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं गुजिया ऊपर आ गई है। तो इसका मतलब ये है कि गुजिया हमारी अच्छे से पक चुकी है। तो बस यहाँ हमें एक एक करके सभी गुजिया पानी में से निकाल लेना है। आज का जो नाश्ता है ना दोस्तों, हमने पालक और ढेर सारी सब्जियों से बनाया है, तो ये पूरी तरह से हेल्दी है। तो चलिए, मैंने इसे पानी में से तो निकाल लिया है। अब इसे हम पूरी तरह से ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद में हम इसे छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। तो बस इस तरह से चाकू की हेल्प से हमें काट लेना है। मैंने यहाँ पर वेजिटेबल गुजिया के तीन से चार पीस काटे हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है नाश्ता और शेप भी कितना बढ़िया आया है। तो बस इस तरह से हमें सभी वेजिटेबल गुजिया को इस तरह से काट लेना है। वैसे तो इस नाश्ते को आप बिना तड़के के भी खा सकते हैं, लेकिन तड़का लगाएंगे तो और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो चलिए हम तड़का लगा लेते हैं। यहाँ पैन के अंदर हम डाल देंगे एक चम्मच तेल और तेल को गर्म होने देंगे। आधा चम्मच डाल देंगे राई। राई तड़क जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग डालने से नाश्ते का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा। और साथ में हम डालेंगे सफ़ेद तिल आधा चम्मच और कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। यहाँ पर हमें मिर्च को थोड़ा सा भून लेना है और यहाँ पर भून लेने के बाद में हम इसमें डालेंगे थोड़े से कड़ी पत्ते। तो बस हमें यहाँ करना क्या है, नाश्ते के हमने जो पीस काट के रखे थे उसे हम डाल देंगे पैन के अंदर। यहाँ पर हमें नाश्ते को तड़के के साथ में अच्छे से मिला लेना है। दोस्तों, ये नाश्ता पूरी तरह से हेल्थी है, तो एक बार आप इसे घर में ज़रूर बना के देखें, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगा। दोस्तों, इस नाश्ते में मैंने बहुत ही कम मसालों का यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने वही मसाले डाले हैं जो हमारे घर में रहते हैं। तो बस अब हम नाश्ते में डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया और धनिया डालकर हम अच्छे से मिला लेंगे। पालक का हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हो गया है।
दोस्तों, आपने देखा ना, मैंने इस नाश्ते में सिर्फ एक चम्मच तेल का यूज़ किया है। पालक का हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो गैस बंद कर देंगे और इसे हम गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में रख सकते हैं। ब्रेकफास्ट में एंजॉय करें। ये नाश्ता ना आपकी पूरी फैमिली को ज़रूर पसंद आएगा और खाने के बाद में सभी पूछेंगे इसे कैसे बनाया। ये नाश्ता ना आप एक बार घर में ज़रूर बना के देखें और कैसा बना है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।